नमस्कार, कैसे हैं आप? बिहार की सड़कों पे bjp के नेताओं की पिटाई का वीडियो वायरल हुआ तो ये देखा गया कि जो लोग लोकतंत्र की दुहाई देते थे और ये कहते थे कि मोदी सरकार अभिव्यक्ति की आज़ादी नहीं रखने देती और लोगों के लोकतांत्रिक अधिकार का हनन होता है, अक्सर लालू पुत्र आजकल इस तरह की बातें करते थे। लेकिन बिहार की सड़कों पे यह देखा गया कि कैसे bjp के कद्दावर नेताओं की पिटाई हुई। bjp के तरफ से नेता प्रतिपक्ष जो विजय सिन्हा है उनकी पिटाई की गई। यह भी देखा गया कि bjp के एक सांसद के ऊपर जमकर लट्ठ बरसाया गया। bjp के एक कार्यकर्ता जो जिला महामंत्री था उसकी तो मौत हो गई। bjp कहती है कि ये हत्या है। अब जिस विजय कुमार सिंह की मौत हो गई उसे पटना पुलिस, बिहार पुलिस की लाठी से मौत नहीं बता रही। बिहार पुलिस ये सफाई दे रही है कि उनकी मौत का पोस्टमार्टम आना बाकी है। और दूसरी तरफ bjp Nitishkumar पर हमलावर हुई कि Nitishkumar गृहमंत्री हैं और Nitishkumar ने इस तरह से bjp के नेताओं की पिटाई करवाई। लेकिन नीतीश ने अपने शातिराना अंदाज में चुप्पी लगा लिया। आरजेडी के नेता सड़क पर आ गए। कमाल की बात यह है कि नीतीश सरकार में एक मंत्री जितेंद्र कुमार राय ने तो अपने फेसबुक पर यहां तक लिख दिया कि हमने बदला ले लिया और यह कहा कि हमारे नेता तेजस्वी यादव ने कहा था कि हम तो बदला लेकर के रहेंगे। उनका ये ट्वीट वायरल हुआ तो आरजेडी के जो राज्य स्तर के छात्र नेता थे उन सब ने भी सोशल MEDIA पर लिखना शुरू कर दिया और नारा देना शुरू कर दिया, तेल लगाकर सरसों का हिसाब हो गया बरसों का। तो क्या आरजेडी के नेताओं ने या फिर तेजस्वी यादव ने बदले के भाव से काम किया और Nitishkumar के ऊपर bjp हमलावर हो रही थी और पलटकर आरजेडी ने कह दिया कि हां हमने बदला ले लिया है। बिहार पुलिस इधर सफाई दे रही थी, इधर आरजेडी के नेता तेवर में थे और कह रहे थे कि पिछले साल का बदला ले लिया। दरअसल जिस तरह से 13 जुलाई को पटना की सड़कों पर bjp नेताओं की पिटाई हुई, ठीक वैसे ही ढंग से पटना की सड़कों पे 2 साल पहले मार्च 2021 में आरजेडी के नेताओं की पिटाई हुई थी। कई लोगों का मानना है कि उससे भी ज्यादा नृशंस था जो 13 जुलाई को हुआ। आरजेडी ने उसी का बदला लिया। तो भले ही बिहार में bjp नेताओं को यह लग रहा होगा कि इससे वो विक्टिम कार्ड खेल लेंगे, लेकिन आरजेडी फ्रंट फुट पे आ गई और आरजेडी ने कहा हमने तो बदला ले लिया है। तो जातिवादी पार्टियों के समूह में ये बदला लेने से आनंद में थे। लेकिन दूसरी तरफ बात पासा ऐसे पलटा कि bjp ने तो आरजेडी को याद ये दिलाया कि मार्च 2021 में जो आरजेडी के नेताओं की तेजस्वी यादव पर भी हमला हुआ था वो Nitishkumar ने करवाया था। दरअसल bjp ये समझाने की कोशिश करने लगी आरजेडी को कि हम दो बिल्ली की तरह लड़ रहे हैं और एक बानर इसका फायदा उठा रहा है। बचपन की वो कहानी याद दिलाने लगे Nitishkumar कि एक दो बिल्ली रोटी के लिए लड़ रही थी और बंदर मामा ने कहा कि आओ हम बंटवारा कर देते हैं, और फिर बांट बांट करके खा गई। दरअसल बिहार की राजनीति में नीतीश का वही स्वरूप है। नीतीश न 3 में न 13 में, न नीतीश के पास कोई वोट बैंक है, न उनके पास विधायकों की संख्या होती है। लेकिन कमाल की बात यह देखिए कि 40-41 विधायक के साथ Nitishkumar 80 विधायकों वाली पार्टी के को 2 नंबर के रखते हैं। नीतीश का शातिराना अंदाज देखिए कि नीतीश सत्ता पर काबिज होते हैं और नंबर 2 को आईने में उतार लेते हैं। जब bjp के साथ होते हैं तो पूरी पार्टी नीतीश के खिलाफ होती है, लेकिन सुशील मोदी जैसा डिप्टी सीएम नीतीश के चंपू बन जाते हैं। कहा जाता है आज भी स्थिति कमोबेश वही है। आरजेडी के अंदर पूरा विद्रोह होता है Nitishkumar के खिलाफ, लेकिन तेजस्वी यादव को नीतीश ने अब की बार आईने में उतार लिया है। लेकिन जो ही bjp ने याद दिलाया 2021 का आरजेडी को, तो तेजस्वी सफाई देने लगे कि उनके मंत्री या किसी नेता ने कुछ भी कहा हो, उन्होंने कोई बदला नहीं लिया है। लेकिन कमाल का खेल यह है कि बदला ले लिया, किससे बदला ले लिया? गृह मंत्रालय Nitishkumar के पास हमेशा होता है, बिहार पुलिस Nitishkumar के साथ होती है, bjp के साथ भी नीतीश होते हैं तब भी बिहार पुलिस और गृह मंत्रालय अपने पास रखते हैं, आरजेडी के साथ भी वही है। तो फिर किसने किसको पिटवाया, किसने किससे बदला ले लिया? राजनीति का यह खेल अद्भुत है। लेकिन bjp ने बड़ी चालाकी से अब की बार तेजस्वी और आरजेडी पर हमला नहीं किया। भले ही वो कह रहे हो कि हमने बदला ले लिया, लेकिन bjp अब यह समझाने में लग गई है कि कब तक बिल्ली की तरह रहोगे।
बंदर मामा की पहचान तो करो। तो क्रेडिट लेने वाले, बदला लेने की क्रेडिट लेने वाले एकदम से बैकफुट पे आ गए हैं और Nitishkumar फिर से बेपर्द हो रहे हैं। तो क्या सचमुच Nitishkumar असली बदला ले रहे हैं, बार बार दोनों पार्टियों की सड़कों पर पिटाई करवा करके? तस्वीर अब यह भी वायरल हो रही है कि Nitishkumar की सरकार में रह करके तेजस्वी का पतन हो रहा है। जिन जिन वादाओं के साथ तेजस्वी यादव सत्ता में आए थे उसमें वो बैकफुट पे नजर आ रहे हैं। बिहार की सड़कों पे छात्रों के ऊपर हमला हुआ, शिक्षकों के ऊपर हमला हुआ, पुलिस में भर्ती वालों के ऊपर हमला हुआ। इन सबको तेजस्वी ने वायदा किया था कि पहली कलम से 10 लाख लोगों की नौकरी देंगे, और सड़कों पे जब इन सबकी पिटाई हो रही है तो चोट निश्चित रूप से तेजस्वी यादव की पार्टी को लग रही है, क्योंकि लोग आवाज उठाते हैं कि सपना तो इन्होंने दिखाया, लेकिन तेजस्वी कहते हैं कि 18 साल जो लोग रहे उनसे सवाल करना चाहिए। तो 18 साल तो Nitishkumar रहे, तो तेजस्वी कह किसे रहे हैं? और दूसरी तरफ नीतीश हमला कर रहे हैं कि पहले बिहार में कैसा राज था, तो वो हमला किस पर कर रहे हैं? अब किसने किससे बदला ले लिया यह चुनाव परिणाम बताएगा। लेकिन Nitishkumar दो बिल्लियों की लड़ाई में एक शानदार खेल खेल रहे हैं। किसी को लगता है हमने बदला ले लिया, किसी को लगता है कि इस लड़ाई में हम सत्ता की तरफ बढ़ रहे हैं। अब असली खेल इस बात को लेकर के है कि क्रेडिट लेने वाली पार्टी हमने बदला ले लिया, अपने आप को बैकफुट पर क्यों कर रही है? क्यों उसे एहसास हो रहा है कि बदला लेने की बात कह के हमने गलत कर लिया? तो क्या वो Nitishkumar हैं जो bjp और आरजेडी दोनों को पिटवा करके एक अलग तरह का खेल खेल रहे हैं? बहुत बहुत धन्यवाद।